Welcome to my channel smart study Navodaya. Jawahar Navodaya Vidyalaya class nine के लिए जो है एग्ज़ाम का समय बहुत ही नज़दीक आ रहा है, बहुत ही कम समय बचे हुए हैं, कुछ ही दिन कुछ ही घंटे बचे हुए हैं। इस कम समय में आपकी तैयारी कैसी होनी चाहिए, आज मैं आपको वीडियो जो वीडियो जो मैं बनाने जा रहा हूँ, ये जो वीडियो है, ये वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि साइंस, आपको पता है कि इंग्लिश, हिंदी और साइंस ये तीनों में समय बहुत ही कम लगता है, क्योंकि आपको सिर्फ क्वेश्चन देखना है, आपका आंसर फटाक से आ जाएगा। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है मैथ में। मैथ में जो होता है, जो क्वेश्चन होते हैं उस मैथ के क्वेश्चन को बनाना और बनाने के बाद फिर उसका सही सही आंसर लाना, इसमें समय बहुत ज़्यादा लगता है। तो आपका तीन जो पोर्शन है, इस पोर्शन में आपका नंबर उठाने के बहुत ही अच्छे चांसेस हैं। तो मैं आज बताने जा रहा हूं कि साइंस का तैयारी आप कैसे कीजिएगा। साइंस का मैंने बताया कि साइंस के लिए आपको एनसीईआरटी का बुक देखना पड़ेगा और साइंस एसएस जो आपका साइंस का जो बुक है उसमें मैं ये बताऊंगा कि किस तरह से आप क्या चीज़ देखिएगा कि आपका क्विक रिव्यू पूरा चैप्टर जो है, जितना भी चैप्टर है, सत्रह चैप्टर हो, अठारह चैप्टर हो, एनसीईआरटी के बुक में जितने भी चैप्टर हैं उस चैप्टर को कैसे आप क्विक रिव्यू, मतलब मात्र कुछ ही घंटों में, कुछ ही समय में जो है आप पूरा चैप्टर का revision जो है आपका हो जाएगा। अगर आप पढ़े हुए हैं चैप्टर को अच्छी तरह से तो revision करने में बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा, बस एक घंटा भी नहीं लगेगा, एक घंटे से भी कम में आपका जो है वो पूरा revision हो जाएगा। लेकिन आपको क्या revision करना है उस चीज़ के बारे में मैं आज के वीडियो में बताऊँगा। वीडियो को आप पूरी तरह से देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर कीजिएगा और एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम साइंस का जो trick है, कैसे आप साइंस में एग्जाम, साइंस में जो है वो नंबर अच्छा से ला सकते हैं, एक भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
देखिए साइंस की रिव्यू आप कैसे कीजिए। देखिए साइंस जो है ये यहाँ पर आप देख रहे हैं science text book for class eight, ठीक है, ये एनसीईआरटी का बुक है। आप जो है यहाँ पे इसको revision करने के लिए आप क्या कीजिएगा, जल्दी revision आपको करना है तो आप क्या कीजिएगा, देखिए सबसे पहले आप क्या कीजिए कि हर एक चैप्टर का, ठीक है, हर एक चैप्टर का, जैसे मान के चलिए फर्स्ट चैप्टर, ठीक है, फर्स्ट चैप्टर जो है वो आपका क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट, ठीक है। और इस चैप्टर का आप क्या कीजिएगा कि जो आपका, अगर आप चैप्टर को पढ़ चुके हैं तो बहुत ही आसानी से आपका हो जाएगा। सबसे पहले सबसे पहले आप क्या कीजिए, ये जो दिख रहा है ना आपका व्हाट यू हैव लर्न, ठीक है, व्हाट यू हैव लर्न, आप इसको अच्छी तरह से पढ़ लीजिए, हर एक पॉइंट को जो है वो अच्छी तरह से पढ़ लीजिए। उसके बाद ये पढ़ लेने के बाद फिर आप क्या कीजिए कि ये जो आपका ये दिख रहा है कीवर्ड्स, ठीक है, ये सारे कीवर्ड्स को आप पढ़ लीजिए। जैसे एग्रीकल्चर प्रैक्टिस मतलब क्या होता है आप समझ रहे हैं, एनिमल हस्बेंड्री क्या होता है, व्हाट इज़ एनिमल हस्बेंड्री. अगर ये नहीं समझ में आता आपको थोड़ा सा बुक देखना पड़ेगा। अगर आप पढ़ चुके हैं तो आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बहुत ही आसानी से ये सारे टॉपिक्स को जो है वो आप कर सकते हैं ईजिली, आपको किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी।
जैसे मान के चलिए फर्स्ट चैप्टर का हो गया, अब ये पढ़ने के बाद फिर आप क्या कीजिएगा, ये जब पढ़ लीजिएगा उसके बाद आप क्या कीजिएगा, देखिए उसके बाद आप क्या कीजिए कि ये जो पोर्शन है आपका, ये दिख रहा है आपका, जैसे ये है देखिए select the correct words from the following list and fill in the blanks यहाँ पे दिया हुआ है। इसको आपको ये जितना भी चीज़ है, ठीक है, इसको आपको पढ़ लेना है, ये इंपॉर्टेंट है, है ना। क्वेश्चन आंसर पे ज़्यादा ध्यान आपको देना नहीं है, जो जो मैं बता रहा हूँ आप उस पर ध्यान रखिए, ठीक है। इसके बाद फिर क्या है, इसके बाद फिर देखिए आप इस पोर्शन को देखिए, यहाँ पे इस पोर्शन को मैं दिखा देता हूँ आपको, ये ठीक है, ये पोर्शन देखिए मैच द, ठीक है, मैच द फॉलोइंग, ये जो दिख रहा है आपका ना, ये match, match it, match it को आप देख लीजिए। उसके बाद फिर आपका ये सब पोर्शन आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, इसके बाद फिर आप देख लीजिए यहाँ पे देखिए इस पोर्शन को, है ना, इस पोर्शन को देख लीजिए यहाँ पे, जैसे ये से आपका दिखा होगा प्रोवाइडिंग वाटर टू क्रॉप, है ना, इसको आप जैसे ये भर भरना है यहाँ पे, तो प्रोवाइडिंग वाटर टू क्रॉप, तो यहाँ पे क्या जाएगा फर्स्ट नंबर में है, तो यहाँ पे देखिए आप इरिगेशन है, तो इससे आपका क्या होगा ना कि ये जो है आपका वन वर्ड में आंसर, ये सारा चीज़ का वन वर्ड में आंसर जो है वो आ जाएगा। इस तरह से आप जैसे फर्स्ट चैप्टर को कर लिए, इसके बाद फिर क्या कीजिएगा, ये सब समय तो आपको लगेगा नहीं बिल्कुल भी। इसके बाद फिर आप क्या कर दीजिएगा, सेकेंड चैप्टर का बात करें तो सेकेंड चैप्टर को भी आप इसी तरह से जो है वो कीजिए। सेकेंड चैप्टर में फिर सेम उसी तरह से आपको दिया हुआ मिलेगा, हाँ व्हाट यू हैव लर्नड, है ना, व्हाट यू हैव लर्नड है, और ये देखिए व्हाट यू हैव लर्नड है, ये आप इसको पढ़ लीजिए पूरा। उसके बाद फिर आप कीवर्ड को पढ़िए, और कीवर्ड को पढ़ने के बाद फिर आप क्या कीजिए, इसके बाद फिर आप पढ़िए ये देखिए यहाँ पे भी फिल इन द ब्लैंक्स है, फिल इन द ब्लैंक्स को आप पूरा पढ़िए, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है इसमें। अगर आप पूरा पढ़ लेते हैं, पूरा चैप्टर का आप क्लियर कर लेते हैं, तो ये ये पक्का है कि आपका कम से कम एट्टी परसेंट तो आपको पूरा कवर हो जाएगा इसमें से, एटी परसेंट पक्का है, हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोलूँगा लेकिन एटी परसेंट जो है आपका कवर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर टिक द करेक्ट ऑप्शन है, इसको आप पढ़ लीजिए। उसके बाद फिर जो मैच इट है, मैच इट को पढ़ लीजिए। लॉन्ग क्वेश्चन आंसर पे मत जाइए, है ना, लॉन्ग क्वेश्चन आंसर जैसे यहाँ पे लॉन्ग क्वेश्चन आंसर भी दिया हुआ है तो आपको उसको ध्यान नहीं देना। जैसे यहाँ पे देखिए लॉन्ग क्वेश्चन आंसर, ये सब आपको नहीं देखना है। मैंने जो जो बताया आप उस चीज़ को देखिए। हर एक चैप्टर को आप इसी तरह से जो है वो गौर कीजिए, हर एक चैप्टर को। जैसे अगर थ्री चैप्टर का बात करें तो थ्री चैप्टर में भी उसी तरह से है, हर चैप्टर में आपको कुछ ना कुछ मिलेगा। ये जो है आपको मैंने जो बताया, सबसे पहले आप इसको कर लीजिए, ये व्हाट यू हैव लर्नड को, और फिर यहाँ पे कीवर्ड को आप अच्छी तरह से रिवाइज कर लीजिए। और उसके बाद फिर जो है चैप्टर के अंत में देखिए कि क्या क्या है, मतलब tick the correct option, fill in the blanks, match it, ये सारे चीज़ों को आप देख लीजिए। क्विक रिव्यू, मतलब इसमें क्या है कि आपको चैप्टर के अंदर आपको देखना नहीं है, क्विक रिव्यू आप जो है वो यहाँ पे कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात है, जैसे मान के चलिए कि कुछ क्वेश्चन अगर देखें कि क्वेश्चन किस टाइप से पूछा जाता है, ठीक है, तो जैसे मान के चलिए कि आप जैसे ये सेट है, ये सेट जो है आपका जवाहर Navodaya Vidyalaya class 9 का है, तो यहाँ पे जैसे साइंस का कुछ हम लेते हैं क्वेश्चन, किस टाइप का क्वेश्चन, किस कितने अंदर से क्वेश्चन पूछा गया है, इसको भी मैं दिखा देता हूँ आपको। जैसे, जैसे मान के चलिए कि आपका आ, जो क्वेश्चन है, आ, ये देखिए, हाँ ये देखिए, ठीक है, जैसे which of the following, which of the following reacts with cold water vigorously, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कौन जो है इसमें से रिएक्ट करता है, तो ये देखिए इंटरनली क्वेश्चन, अंदर से क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पे किस तरह से आप इसको लिखिएगा, है ना। इसके लिए आपको जिससे समझना होगा कि ये कौन सा चैप्टर से रिलेटेड, ये मेटल और नॉन मेटल से रिएक्ट है, रिलेटेड है। तो यहाँ पे आप देखिए कोल्ड वाटर बोल रहा है, मतलब आपको chemical reaction of metal and non metal आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो इसके बाद आपको पता चलेगा कि कौन जो है वो पानी में बहुत तेज़ी से रिएक्ट करता है, ठंडे पानी में, है ना। तो ठंडे पानी में रिएक्ट करता है, तो अगर हम उसको मान के चलिए कि ढूंढते हैं कि अंदर से ये, ये मेटल और नॉन मेटल चैप्टर का से रिलेटेड है ना, मेटल और नॉन मेटल है, तो आप यहाँ पे मेटल और नॉन मेटल चैप्टर हम निकाल लेते हैं, मेटल और नॉन मेटल ना, यस, मेटल और नॉन मेटल ये चैप्टर निकाल लिया। अब इसमें देखिए जो मेटल और नॉन मेटल चैप्टर है, यस, है ना, देखिए ये मेटल और नॉन मेटल चैप्टर, ठीक है, मेटल और नॉन मेटल। अब इसमें जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ को आप देखिए, फिजिकल प्रॉपर्टी में देखिए, केमिकल प्रॉपर्टीज देखते हैं, रिएक्शन विथ वाटर बोला गया ना, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये रिएक्शन विथ वाटर बोला गया है, तो आप इसे रिएक्शन विथ वाटर में देखिए, यस, है ना, रिएक्शन विथ वाटर। हम्म, तो यहाँ पे देखिए आप ध्यान से देखिए, ठीक है, दिख रहा है आपको, यस, ये देखिए यहाँ पे क्या लिखा, sodium metal is very reactive, it reacts vigorously with oxygen and water, दिख रहा है, है ना। तो यहाँ पे देखिए ये वाइग्रेसली मतलब बहुत ही तेज़ी से जो है वो रिएक्ट करता है, lot heat is generated in the, in the reaction and this, this is माने it is therefore stored in kerosene, इसी वजह से इसको केरोसिन में रखा जाता है। मतलब ये अंदर से किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पे देखिए आप अगर क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन में जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे सोडियम है ना, सोडियम है तो सोडियम इसका जो है वो आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए और एक क्वेश्चन देखते हैं, एक दो क्वेश्चन इस तरह से हम देख सकते हैं। हम्म, जैसे आपका क्वेश्चन है यहाँ पे, बहुत ही इंटरनली क्वेश्चन कुछ कुछ पूछा जाता है। आ, जैसे यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन को मैंने देखा कि बहुत ही डीपली किस तरह से क्वेश्चन पूछा, आप सोच भी नहीं सकते ऐसा क्वेश्चन पूछा। देखिए यहाँ पे देखिए, which of the following elements should be available in water to metamorphosis of tadpole, ठीक है। अब देखिए कितना इंटरनली क्वेश्चन पूछा, आपको ना एक्सरसाइज मिलेगा कहीं नहीं मिलेगा, लेकिन इन, इंटरनली कैसे पूछा। आप देखिए मेटामॉर्फोसिस जो होता है तो ये आपका कौन से चैप्टर्स में आ जाएगा, जो रिप्रोडक्शन होता है, रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, ठीक है, आप उसमें भी देख सकते हैं रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, और या तो फिर आपका ये आपका आ जाएगा, देखिए हाँ, मैं अभी तुरंत आपको दिखाता हूँ ये मेटामॉर्फोसिस। तो आप जो है वो revision करते रहिए, अगर revision करते रहिएगा तो आपको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और revision बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चन कहाँ से आएगा ना ये कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। आप revision एकदम बहुत ही ज़रूरी है revision करना आपको।
देखिए यहाँ पे ये जो है आपका चैप्टर टेन में, ठीक है, चैप्टर टेन में देखिए यहाँ पे मेटामॉर्फोसिस मिला। देखिए कैसे क्वेश्चन पूछा गया, देखिए यहाँ पे मेटामॉर्फोसिस है। मेटामॉर्फोसिस होता क्या है, जब जो फ्रॉग है, फ्रॉग का जो लार्वा होता है जब अडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है, चेंज हो जाता है, तो उसको हम लोग उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, मेटामॉर्फोसिस, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए क्या है ना कि आप डिटेल में पढ़िए, मेटाफॉर मेटा ये मॉर्फोसिस इज, ठीक है, in insect is controlled by in by insect hormones and in a frog it is controlled by thyroxine and the hormones produced by thyroid. Thyroxine production required the presence of iodine in water. देखिए यहाँ पे, ठीक है, iodine in water. If the water in which the tadpoles are growing does not contain sufficient iodine, the tadpoles cannot become adult. ठीक है, मतलब अगर आयोडीन नहीं होगा तो वो अडल्ट में तैयार नहीं हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे कि किस तरह से अंदर से जो है वो क्वेश्चन पूछा गया है और ये जो है इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आयोडीन। देखा वहाँ पे आयोडीन, अगर आयोडीन नहीं होगा तो मेटामॉर्फोसिस जो होता है वो नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इस तरह से इंटरनली क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैंने बताया कि 80% आपका कवर हो जाएगा जब आप जो मैंने पहले बताया उसको, और उसके बाद फिर देखिए इंटरनल क्वेश्चन, उसके लिए आप प्रैक्टिस सेट प्रैक्टिस करते रहिए, आपका तैयारी जो है वो बहुत ही अच्छी तरह से हो जाएगा और एग्जाम में आप प्रैक्टिस एग्ज़ाम में जो है बहुत ही अच्छा आपका एग्ज़ाम जो है वो जाएगा। तो चलिए ये छोटा सा एक नॉलेज था, आपका एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक आ रहा है और सबको ऑल द बेस्ट। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो आप तक सबसे पहले पहुंचे, आपको इसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। चलिए, okay, thanks for watching my video.